ओ कैसे है मेरे ठरक के दिवाने तो यारो आज हम जिस मुवी की बात करें उसका नाम है यंग और ब्यूटिफुल ये मुवी दोज़ा 13 में रिलिस हुई थी इस मुवी की काहने हिजाबल नाम की एक लड़की पर बेज़ट है जो की सिर्फ 17 साल की है इसाबल एक कॉल गल है यानि कि वो एक प्रोस्टिटूट है जो पैसे लेकर लोगों के राते रंगीन करती है कहानी में टन तो तबाता है जब एक बुढ़े आदमी की साथ सेक्स करते समय उस बुढ़े आदमी की जान चली जाती है तो यारो आज का वीडियो होने वाला है बहुत ही मजिदा तो शुरू करते है आज का वीडियो बिना कैसी मुठल बाजिए के मूभी की शुरूरात होती है इसाबल से जो अपनी फैमिली के साथ vacation मनाने आई है मुवी न हम देखते हैं कि इसाबल संबात ले रही है और उसे कोई चुपकर देख रहा है यह कोई और नहीं बलकि इसाबल का चोटा बाय विक्टर है जो अपनी बेहन की जवानी को निहार रहा होता है इसाबल अपने कपड़े उतार को महीब पर सो जाती है और फिर Victor उसके पास आता है जिसाबल जाग जाती है और Victor से बुझति एक तुम यहाँ क्या कर रहे हो तो Victor कहता है कि Felix तुम्हें डूण रहा है तो यार अप्पको बता दू Felix is thunder का boyfriend है और ये बात Victor को भी पता है क्योंकि इसाबल और Victor काफी करीब है और दोनों एक दूसरे से हर बास शेयर करते है फिर विक्टर और इसाबल फार्माउस पर चले जाते है जहां इसाबल की फैमिली और रिलेटिव लंच कर रहे होते है लंच के बाद इसाबल की मॉम सिल्वी उसके पास आती है और उससे फैलिक्स के बारे में पूजती है और आगे वे कहती है कि क्या तुम फैलिक्स से प्यार करती हो मगर इसाबल इस सवाल का कोई जवाब नहीं देती अगे सिल्वी कहती है कि तुम फैलिक्स को डिनर के लिए इन्वाइट कर दो मगर इजाबल इस बात के लिए मना कर देती है और कहती है कि वो तो एक डम लड़का है मूवी में आगे हम देखते हैं कि दोपर का समय है सब लोग आराम कर रहे होते हैं मगर तभी विक्टर की दिमाग में कुछ चूल मस्ती है और वह दूसरों के रूम में ठाका जाकी करने लगता है जब वह इसाबल के रूम में ठाकने की कोशिश करता है तो देखता है कि इसाबल अपनी हाथ गाड़ी का उप्योग कर रही है अगर आपको अभी तक सुमझ नहीं है कि इसाबल क्या कर रही है तो बेटा ये वीडियो आपके लिए नहीं है आप जाकर पोगो देखो अगले सीन में हम देखते कि इसाबल और विक्टर बीच के किनारे सुन बात ले रहे होते तब ही वहाँ फेलिक्स आ जाता है जो कि इसाबल का बॉइफरेंड है फेलिक्स इसाबल को लेट नाइट पार्टी के लिए इंवाइट करता है और कुछ दिर बात ही करने के बाद महाँ से चला जाता है मोवी में आगे हम देखते कि इसाबल के मॉम डैड और रिलिटेफ सापस में बात कर रहे होते और दूसरी और इसाबल पार्टी के लिए रेडी हो रही है जिसमें विक्टर उसकी हेल्प कर रहा है इसाबल विक्टर को सबका ध्यान बटकाने के लिए कहती है ताकि वे पार्टी में जा सके आगे हम इसाबल और फेलिक्स को इंजोई करते देखते है और फिर वहाई दोनों बेच के किनारे आ जाते हैं जहाँ वहाई दोनों दबाकर संबोग करने लगते हैं मगर इजाबेल को इसमें मज़ा नहीं आ रहा था क्योंकि उसका ये फर्स टाइम था और वा मनी मैं सोचती है कि ना दम है तेरी धार में और नहीं तलवार में, रग दे से मयान में, काम आएगी हिलाने में समझ रहो, समझ रहो आप, समझ रहो ना निरासली लगे बार फेलिक्स इसाबल को घर चोड़ने आता है जैसे ही इसाबल घर में एंटर हो रही थी, तब ही वापने डैड को नंगा दीख लेती है इसाबल के डैड को लग रहा था कि इसाबल उपर सो रही है, इसलिए वे गर में नंगी ही गूम रही हो थे मगर इसाबल को बार से आता देख वह अपने सामान को ढख लेते है और इसाबल से के ते कि तुम कहा थी, मगर इसाबल इसाबल का कोई जवाब नहीं देती और वे अपने रूम में चली जाती है विक्टर इसाबल की रूम में उसका पहले से वेट कर रहा था इसाबल विक्टर से पूझती है कि तुम यह क्या कर रहे हो विक्टर केता है कि मैं जानना चाहता हूँ कि तुमारे और फिलिक्सी बीच में क्या हुआ मगर इसाबेल उसे कुछ नहीं बताती और उसे भगा देती है क्योंकि इसाबेल का मौन काफी कराब था और होना भी चाहिए क्योंकि उसके सपने काफी बड़े थे जो फैलिक्स के चोटे सपने को देखकर चूर चूर हो गए कुछ देनों बाद इसाबेल का बर्थडे आ जाता है और इसाबेल अब 17 साल की हो गई है और सब इसका सलिवेशन कर रहे है आगे हम देखते हैं कि इसाबेल अपने सामान को पैक कर रही है क्योंकि वह अपने गर वापत जा रही है क्योंकि इसका वेक्रिशन समाप तो जुका है मूवी में आगया मैं कुछ दिनों बाद का सिन दिखता है जहां मैं पता जलता है कि इसाबेल एक प्रोस्टूटूट है और वा आज एक होटल में अपने क्लाइन से मिलने जा रही है इसाबेल रूम नंबर 6095 में जाती है जहां उसे बता चलता है कि उसका क्लाइन 87 साल का बोड़ा आदमी है एक बार तो मैं भी सोच में पढ़ गया था कि या आदमी लेने आया है या अपनी देने तो यारो जैसे ज़से मारे चाचा काम चलाई ले थे और इसाबेल के साथ दबाकर संबोग करते है फिर इसाबेल अपने पैसे लेती है वो घर चली जाती है और आकर वैसाब के साथ नॉर्मल तरीके से बात करती है वैसाब प्रेटेंड करती है कि जैसे कि कुछ हुआ ही नहीं था रात को इसाबल अपने लैप्टों में एक साइट ओपन करती है यह वही साइट है जहां से एक लाइन्ट इसाबल से बात करते है मुवी में आगे हम देखते हैं कि इसाबल अपने स्कूल में है वह मैज़ पर बैटकर अपने एक लाइन्ट को मेसेज करती है उसे मिलने के लिए बुलाती है वह क्लाइन को मेसेज कर दी रही होती है कि तब उसकी फ्रेंड आ जाती है जिसे देखकर वह अपने फॉन को छिपा लिती है इसाबेल की फ्रेंड उसे पूस्ती है कि क्या वह तुम्हारा बोईफरेंड है सबस्माइब निब ह bir एक का्पिजारिए को ही मिलना की चालता है एक तो खालता है ले सकताल तो छोड़ो गाइस अब हम्य क्याही कर सकते हैं इस सब के बाद पत्राइब अबने पैसे लएका कर घरड चली जाता है इसाबेल की लाइफ ऐसे ही चलती रहती है वेरोज किसी ना किसी क्लाइट से मिलती है और अपनी लाइफ को एंजोई करती है और इस तरह उसने काफी पैसे ही खड़े भी कर लिये थे मूवी में आगे हमें कुछ दिनों के बाद का सिन देखता है जहां में पता चलता है रिलेटिव को आपस में बात करते देखते हैं और वह समझ जाती है कि उसकी मां का पीटर के साथ कुछ चल रहा है इसाबेल अपनी सीट पर आकर बेढ़ जाती है तब हमारे चचा यानि कि जोज का मेसेज आता है और वह से वह उसी रूम में बुलाता है यानि कि 6095 में अगले दिने इसाबेल होटल में जाती है और जोज के साथ दबा कर संबोख करने लगती है मगर संबोख के दो रहां जोज को हार्ट अटेक आ जाता है और हमारे चाचा लेते लेते ही चले जाते है इसाबेली सासर से खरबा जाती है और उसे चोट भी लग जाती है फिर इसाबेल अपने कपड़े पहनती है और वहां से पैसे लेकर चली जाती है अगली सीन में में बपता चलता है कि दो पुलिस वाले इसाबेल की मौम के ओफिस आते है और उन्हें सब बात बता देते हैं और कहते हैं कि आपकी बेटी एक प्रोस्टिटूट है आगे वे कहते हैं कि आपकी बेटी कल रात जोज के साथ थी और जोज की डैड बोडी हमें होटल से मिली है इस बात से इसाबेल की मौम को एक शौक लगता है वे सोसती है कि इसाबेल एक प्रोस्टिटूट कैसे हो सकती है वह तो सहब 17 साल की है पुलिस वाले और सिल्वी घर आ जाते और इसाबेल की रूम को चेक करने लगते बोड़ा हो लगता है वह तो सोसती है कि उसकी बीटी ऐसा कैसे कर सकती है जब इसाबेल वापस अपने घर आ रही होती है तो उस रास्ते मैं वसरा से मेड मिलती है तो वह अपनी मेड से बीडित, तुम यतन जल्दी, तो बढलन के छोड़ रही हूं और इसाबेल भी पुलिस वालों को सबको सच बता देती है इन्वेस्टिकेशन और जोज की रिपोर्ट देखकर पुलिस वालों को भी पता जल जाता है कि जोज की मौश सिर्फ एक हाथसा थी अगली सीन में हम इसाबेल और इसकी मौम डैड को आवस में बात करते देखते है जासे लवी इसाबेल से थैरी पे लेने के लिए के लिए कहती है मगर इसाबेल मना कर देती है मगर अपनी मा के जिट के आगे वोसे जाना पड़ता है अगले सीन में बटा चलता है रिप रिपिलेने थे किली साथ जा रही है उसलुबी उसके साथ जाती है साइकलोजिस्ट रिजबे lucky साथ पूसता है क्यों हम अपने कोसरो करियर में कहुंगोंसे उमरके लड़कों के सास деревों थी तो साइकलोजिस्ट कहता है क्या भर तुम्हारी डेड़ के भी थे एक साइकलोजिस्ट इसाबैल से अपने डेड़ के बारे में पूसते तो इसाबैल कहती ही कि उनकी रियल डेड़ तो उनसे अलग हो चुके वे है अपने step dad के साघ टी जो कि काफी अच्छे है फिर पिलेने के बाद इसाबेल वापस करा जाती है अगले सिंग में हम देखते हैं कि इसाबेल अपने रिलेटर्स यानि पीटर और वोर्ड के लिए बेबी सिप्टिंग कर रही है पीटर और वोर्ड अपनी एन्वर्से मनाने के लिए बार गुमने जा रहे है इसलिए उन्होंने अपने बच्चों के ध्यान रखने के लिए इसाबेल को बुला लिया है इसाबेल को नीन नहीं आ रही थी इसलिए उनकी रूम में तागा जाकी करने लगती है उसे बीटर का लैपटोप मिलता है वे लैपटोप को खोलने का ट्राय करती है वहीं उसे 6 गंटों के लिए सिफ 60 योरोप मिले है फिर इजाबल वापस गरा आ जाती है और गरा कर देखती है कि उसके डैड टीवी देख रहे है और उसकी मुम सो गई है फिर इजाबल अपने स्टेप डैड से बाते करने लगती है और कहती है कि मैंने अच्छा गंटे में 60 योरोप बनाए है बातों वी बातों मैं इजाबल अपने डैड को सर्डियूस करने लगती है मगर तभी वहाँ पर सिल्वी आ जाती है और इजाबल को अपने रूम में बेज़ देती है फिर सिल्वी अपने अजबन के साथ बात करने लगती है और कहती है वह तुम से ऐसे बात कैसे कर सकती है तो सिल्वी का अजबन कहती है कि क्या हम उसे बोर्डिंग स्कूल बेज़ दे तो सिल्वी उससे मना कर देती है वैं कहते हैं कि उसे एक और थेरिपी की जरुत है और वैं इसाबेल से इस बारे में बात करेगी फिर वैं इसाबेल के रूम में आ जाती है और कहते हैं कि तुम्हें एक और थेरिपी की जरुत है हागे हम इजाबेल को तेरिपी लेते देखते है अब इजाबेल के हलत काफी नॉर्मल है कुछ समय बाद इजाबेल अपने फ्रेंड के साथ पार्टी में जाती है जा उसके मलाकात एलेक्स नाम के एक लड़के से होती है एलेक्स इजाबेल का क्लास्मेट है तो इसके मिलाख से बहुत पहले से प्यार करता था ईलेक्स अपने प्यार का इजाबेल से करता है और फिर वह दोनों एक दूसरी को किस्ट करने लगते пять पार्टी में जूइ करके ँजाबेल वापस घर आ जाती है अब इजाबेल भी एलेक्स से प्यार करने लगती है वे दोनों काफी समय एक दूसरे के साथ बिताते है एक दिन इजाबेला एलेक्स को अपने घर इंवाइट करती है और आगे हम दोनों को दबा कर समभू करते देखते है इजाबेल को एलेक्स के साथ काफी अच्छा लग रहा था वे एलेक्स के साथ काफी इंजॉय कर रही थी तो समय बाद इजाबेल को फिर से चुल मजती है वे अपने पुरानी सिम्क अपने मोबाइल में लगाती है जिससे क्लाइटों से मेसेज करते थे सबसे पहला मैसे जोज की वाइफ है या निकी चच्चा का वाइफ का था इसाबेल जोज की वाइफ से मिलने जाती है और जोज की वाइफ को मिलकर सब कुछ सचा बता देती है जोज की वाइफ और इसाबेल उसी रूम में जाते है जोज की मौत हुई थी इसाबेल और जोज की वाइफ वहाँ पर बाते करने लगते और थोड़ी दर बाते करने के बाद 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 वहाँ पर सो जाते है जब इसाबेल के आँख खुलती है तब गया देखती है कि जोज की वाइफ वहाँ से जा चुकी है इसी के साथ हमारे आज की मुवी एंड हो जाती है तो यारो आपको यह वीडियो कैसा लगा इस मुवी से हमें काफी strong message मिलता है अगर आप मुवी के मैसे कुछ जान गए हो तो comment करना और अगर इस वीडियो से आपको अगर आपको यह वीडियो से आपको यह वीडियो के साथ हो